ओम शांति। ज्ञान सूर्य शिव बाबा जब इस सृष्टि रंगमंच पर आते हैं तो स्वयं ज्ञान चंद्रमा ब्रह्मा बाबा के साथ हम सितारों को भी चमका देते हैं। हमारे भीतर जो गुण, जो शक्तियाँ जन्म पुनर्जन्म लेते लेते क्षीण हो गई थी, उन शक्तियों को पुनः उजागर कर देते हैं। और वंडरफुल बात यह है कि परमात्मा के इस वंडरफुल कार्य को हम साक्षात रूप में संगम युग पर अनुभव भी कर रहे हैं और इसके जड़ यादगार आसमान में सूर्य, चांद, सितारों के रूप में देख भी रहे हैं, मंदिरों में देवी देवताओं के रूप में, शिव और सालिग्राम के रूप में भी देख रहे हैं। तो हम अपने इस संगम युगी जन्म को यथार्थ रूप से समझकर परमात्म शक्तियों और गुणों को जीवन में धारण करके जितना अपने जीवन को देवतुल्य बनाते हैं, उतना हमारे जड़ यादगार भी पूजे जाते हैं, ग्रहों और नक्षत्रों के रूप में जाने जाते हैं और उन्हें भी मनुष्य आत्माएं देवतुल्य समझकर उनसे मनोकामना पूर्ण करने की आशा रखती है। तो ये अद्भुत संगम युग के यादगार और भक्ति मार्ग के यादगार का संगम केवल हम भाग्यशाली आत्माओं को ही देखने को मिलता है और जानने को मिलता है। सुनते हैं आज के मधुर महावाक्यों में इन्हीं यादगारों के अद्भुत रहस्य को। आज है 18 तारीख, 18 सितंबर 2024। बाबा के महावाक्य हैं, मीठे बच्चे, तुम हो धरती के चैतन्य सितारे, तुम्हें सारे विश्व को रोशनी देनी है। नहीं, ये रोशनी वो रोशनी नहीं है जो दुनियावी सितारे देते हैं। यह ज्ञान की रोशनी, यह शक्तियों की रोशनी जो हमें संपूर्ण विश्व को देनी है। प्रश्न है, शिव बाबा तुम बच्चों की काया को कंचन कैसे बनाते हैं?
है ना। देखो बाबा, ये जो काया है मायावी प्रभाव से जो विकृत हो गई है, विकारी बन गई है, इसे कंचन बनाते हैं। कैसे बनाते हैं? उत्तर है ब्रह्मा माँ के द्वारा तुम्हें ज्ञान दूध पिलाकर तुम्हारी काया कंचन कर देते हैं। इसलिए उनकी महिमा में गाते हैं क्या? त्वमेव माताश्च पिता त्वमेव। अभी तुम ब्रह्मा माँ द्वारा ज्ञान दूध पी रहे हो, जिससे तुम्हारे सब पाप कट जाएंगे, कंचन बन जाएंगे। तो ये है ज्ञान और योग की कमाल। ओम शांति। रूहानी बाप बैठ समझाते हैं, जैसे आसमान में सितारे हैं, वैसे तुम बच्चों के लिए भी गाया जाता है। यह कौन है? धरती के सितारे हैं। तो कौन है आप सभी? हम सभी धरती के सितारे। उनको भी नक्षत्र देवता कहा जाता है। अभी वह कोई देवता तो है नहीं, कह देते हैं पर देवता तो नहीं है ना। तो तुम उनसे महान बलवान हो, क्योंकि तुम सितारे सारे विश्व को रोशन करते हो। तुम ही देवता बनने वाले हो। तुम्हारा ही उत्थान और पतन होता है। संगम युग पर उत्थान और फिर द्वापर युग से पतन। वह तो करके मांडवे के लिए रोशनी देते हैं। ये सृष्टि रंगमंच है, इस रंगमंच को रोशन करने के लिए सूर्य है, चांद है, सितारे हैं, तो वो इस मांडवे को रोशन करने के लिए हैं। उनको कोई देवता नहीं कहेंगे, है ना। वो नेचुरल सोर्स ऑफ लाइट है, कोई देवी देवता नहीं है। तुम देवता बन रहे हो, तुम सारे विश्व को रोशन करने वाले हो। अभी सारे विश्व पर घोर अंधियारा है, पतित बन पड़े हैं। अभी बाप तुम मीठे मीठे बच्चों को देवता बनाने आते हैं। मनुष्य लोग तो सबको देवता समझ लेते हैं, सूर्य को भी देवता कह देते हैं। कहाँ कहाँ सूर्य का झंडा भी लगाते हैं, है ना। जापान में जो फ्लैग है उस पर सूर्य बना हुआ है। अपने को सूर्यवंशी भी कहलाते हैं।
वास्तव में तुम सूर्यवंशी हो ना। हम शिव बाबा जो ज्ञान सूर्य है, उनसे ज्ञान अर्जन करके सूर्यवंशी घराने में चले जाते हैं। तो बाप बैठ तुम बच्चों को समझाते हैं। भारत में ही घोर अंधियारा हुआ है, अब भारत में ही सोझरा चाहिए। बाप तुम बच्चों को ज्ञान अंजन दे रहे हैं। तुम अज्ञान नींद में सोए पड़े थे, बाप आकर फिर से जगाते हैं। कहते हैं ड्रामा के प्लान अनुसार कल्प कल्प के पुरुषोत्तम संगम युगे मैं फिर से आता हूँ। यह पुरुषोत्तम संगम युग कोई भी शास्त्र में है नहीं। इस युग को अभी तुम बच्चे ही जानते हो, जबकि तुम सितारे फिर देवता बनते हो। तुमको ही कहेंगे नक्षत्र देवताएं नमः, तो हम चेतन सितारों को कहेंगे। अभी तुम पुजारी से पूज्य बनते हो, वहां तुम पूज्य बन जाते हो। यह भी समझने का है ना। इसको रूहानी पढ़ाई कहा जाता है। ये जो बाबा हम चेतन सितारों की बात बता रहे हैं और जड़ सितारों के साथ हमारा कनेक्शन बता रहे हैं, ये भी समझने की बातें हैं। ये रूहानी पढ़ाई है। इसमें कभी किसकी लड़ाई नहीं होती। टीचर साधारण रीति पढ़ाते हैं और बच्चे भी साधारण रीति पढ़ते हैं। इसमें कभी कोई लड़ाई की बात ही नहीं। यह ऐसे थोड़ी कहते हैं कि मैं भगवान हूँ। तुम बच्चे भी जानते हो पढ़ाने वाला इनकॉर्पोरियल शिव बाबा है। उनको अपना शरीर नहीं है। कहते हैं मैं इस रथ का लोन लेता हूँ। भागीरथ भी क्यों कहते हैं? क्योंकि बहुत बहुत भाग्यशाली रथ है। यही फिर विश्व का मालिक बनते हैं, तो भागीरथ ठहराना। तो सबका अर्थ समझना चाहिए ना। वो जो शास्त्रों में कहानियां बनाई हैं, भागीरथ ने गंगा लाई, वास्तव में कौन है भाग्यशाली रथ? ब्रह्मा बाबा। और स्थूल गंगा की बात नहीं है, ज्ञान गंगा की बात है। तो ये बातें भी समझनी चाहिए।
तो बाबा कहते हैं ये है सबसे बड़ी पढ़ाई। दुनिया में तो झूठ ही झूठ है ना। कहावत भी है, सच की नैया डोले पर डूब नहीं सकती ना। आजकल तो अनेक प्रकार के भगवान निकल पड़े हैं। अपने को तो छोड़ो, परंतु ठिक्कर भित्तर को भी भगवान कह देते हैं। मनुष्य आत्मा को तो भगवान कहते ही हैं, परंतु क्या कहते हैं, पत्थर में, पेड़ों में, सब में भगवान है। भगवान को कितना भटका दिया है। बाप बैठ समझाते हैं, जिसे लौकिक बाप भी बच्चों को समझाते हैं, परंतु वह ऐसे नहीं होते जो बाप भी हो, टीचर भी हो और वही गुरु भी हो। पहले बाप पास जन्म लेते हैं। पहले क्या होता है दुनिया के अंदर बाप के पास जन्म लेते हैं, फिर क्या होता है, थोड़े बड़े हो तो टीचर चाहिए पढ़ाने के लिए। फिर क्या होता है, आगे बढ़ो तो फिर 60 वर्ष के बाद गुरु चाहिए। परंतु यहाँ क्या है, यह तो एक ही बाप, टीचर, सतगुरु है, 3 in 1 है। कहते हैं मैं तुम आत्माओं का बाप हूँ। पढ़ती तो आत्मा है, आत्मा को आत्मा कहा जाता है, बाकी शरीरों के अनेक नाम हैं। ख्याल करो, यह है बेहद का नाटक। बनी बनाई बन रही, अब कुछ बननी नाही। कोई नई बात नहीं, यह अनादि बना बनाया ड्रामा है जो फिरता रहता है। पाठधारी आत्माएं हैं। आत्मा कहाँ रहती है? कहेंगे हम अपने घर परम धाम में रहने वाले हैं। फिर हम यहाँ किस लिए आते हैं? फिर हम यहाँ आते हैं बेहद का पाठ बजाने। बाप तो सदैव वहाँ ही रहते हैं, हम यहाँ आते हैं बेहद का पाठ बजाने, लेकिन शिव बाबा तो सदा ऊपर ही रहते हैं, वो पुनर्जन्म में नहीं आते हैं। अभी तुमको रचता बाप अपना और रचना का सार सुनाते हैं, केवल अभी संगम युग पर। तुमको कहते हैं स्वदर्शन चक्रधारी बच्चे। कितना अच्छा स्वमान है हमारा। हम कौन है? स्वदर्शन चक्रधारी।
इसका अर्थ भी कोई और समझ ना सके। वो तो स्वदर्शन चक्र समझ लेते हैं, है ना, उस अलंकार को, लेकिन वास्तव में इसका अर्थ हम समझ सकते हैं। तो बाबा कहते हैं इसका अर्थ कोई और, इसका अर्थ भी और कोई समझ ना सके, क्योंकि वो तो समझते हैं स्वदर्शन चक्रधारी विष्णु है। ये फिर मनुष्यों को क्यों कहते? यह तुम जानते हो। शूद्र थे तो भी मनुष्य ही थे, अभी ब्राह्मण बने हैं तो भी मनुष्य ही है, फिर देवता बनेंगे तो भी मनुष्य ही रहेंगे। है तो मनुष्य ही ना, परंतु अंतर क्या है? कैरेक्टर बदलते हैं। रावण आता है तो तुम्हारे कैरेक्टर कितने बिगड़ जाते हैं। चरित्र की बात है सारी। सतयुग में यह विकार होते ही नहीं। अभी बाप तुम बच्चों को अमर कथा सुना रहे हैं। सब सुन रहे हैं ना? शिव बाबा की हम कौन है? पार्वतियां हैं। और बाबा हमें ये अमरनाथ शिव बाबा अमर कथा सुना रहे हैं। भक्ति मार्ग में तुमने कितनी कथाएं सुनी होंगी। कहते हैं अमरनाथ ने पार्वती को कथा सुनाई, कहते हैं ना दुनिया में। अब उनको तो शंकर सुनाएंगे ना, शिव कैसे सुनाएंगे? उनका तो मुख ही नहीं है। कितने ढेर मनुष्य जाते हैं सुनने के लिए। ये भक्ति मार्ग की बातें बाप बैठ समझाते हैं। बाप ऐसे नहीं कहते भक्ति कोई खराब है, नहीं। ये तो ड्रामा जो अनादि है वह समझाया जाता है। अब बाप कहते हैं एक तो अपने को आत्मा समझो, मूल बात ही यह है। भगवान वाच मन मना भव, इसका अर्थ क्या है? यह बाप बैठ मुख से सुनाते हैं तो यह गौमुख है, है ना। ब्रह्मा माँ है तो गौ के समान हो गई और उनके मुख द्वारा शिव बाबा सुनाते हैं। ये भी समझाया है। त्वमेव माताश्च पिता, उनको ही कहते हैं।
तो इस माता द्वारा, कौन? ब्रह्मा माँ द्वारा तुम सबको एडॉप्ट किया है। किसने? शिव बाबा ने, बेहद के पिता ने। शिव बाबा कहते हैं इस मुख द्वारा तुम बच्चों को ज्ञान दूध पिलाता हूँ, तो तुम्हारे जो पाप हैं वह सब भस्म होकर तुम्हारी आत्मा कंचन बनती है। तो काया भी कंचन मिलती है, आत्मा सोने के समान पवित्र हो जाती है तो शरीर भी पवित्र मिलता है। आत्माएं बिल्कुल प्योर कंचन बन जाती है। फिर आहिस्ते आहिस्ते सीढ़ी उतरते हैं। अभी तुम समझ गए हो हम आत्माएं भी कंचन थी, यानी पवित्र थी, शरीर भी कंचन था। फिर क्या हुआ? फिर ड्रामा अनुसार हम 84 के चक्र में आए हैं। अभी कंचन नहीं है। ये चक्र फिरता रहा और आत्मा भी बिल्कुल तमो प्रधान बन गई, तो अभी कंचन नहीं है। अभी तो 9 कैरेट कहेंगे, बाकी थोड़ा परसेंट जाकर रहे हैं। एकदम प्राय लोप नहीं कहेंगे, ऐसा भी नहीं है बिल्कुल निशान भी मिट जाए, नहीं, कुछ रह जाता है, कुछ ना कुछ शांति रहती है। बाप ने यह निशानी भी बताई है। लक्ष्मी नारायण का चित्र है नंबर 1। अभी तुम्हारी बुद्धि में सारा चक्र, सारा का सारा चक्र आ गया है। बाप का परिचय भी आ गया है। भल अब तुम्हारी आत्मा पूरी कंचन नहीं बनी है, परंतु बाप का परिचय तो बुद्धि में है ना। कंचन होने की युक्ति बताते हैं, यानी पवित्र होने की युक्ति बताते हैं। आत्मा में जो खाद पड़ी है वह निकले कैसे, उसके लिए एक ही तरीका है हमारा। क्या है? उसके लिए याद की यात्रा है। इसको कहा जाता है युद्ध का मैदान। हम याद करना चाहते हैं, माया याद करने नहीं देती। तुम हर एक इंडिपेंडेंट युद्ध के मैदान में सिपाही हो।
अब हर एक जितना चाहे उतना पुरुषार्थ करे। पुरुषार्थ करना तो स्टूडेंट का काम है, और क्या करेगा? मेहनत नहीं करेंगे तो मार्क्स कैसे आएंगे? कहाँ भी जाओ एक दो को सावधान करते रहो। क्या सावधानी देंगे? मन मना भवा। शिव बाबा याद है? एक दो को यही इशारा देना है। बाप की पढ़ाई इशारा है, तब तो बाप कहते हैं एक सेकंड में काया कंचन हो जाती है, विश्व का मालिक बना देता हूँ। बाप के बच्चे बने तो विश्व के मालिक बन गए। फिर विश्व में है क्या है? बादशाही। उनमें ऊंच पद पाना, यह है पुरुषार्थ करना। बाकी सेकंड में जीवन मुक्ति। जिस पल हमने बाबा को जाना पहचाना, दिल से कहा मेरा बाबा, जीवन मुक्ति के हकदार बन गए। बाकी पुरुषार्थ करना है आत्मा को पूर्ण रीति सतोप्रधान बनाने का, उस आधार पर पद निश्चित हो जाते हैं। तो इसलिए याद की यात्रा में रहना है और ज्ञान को पूर्ण रीति धारण करना है। राइट तो है ना? पुरुषार्थ करना हर एक के ऊपर है। तुम बाप को याद करते रहो तो आत्मा एकदम पवित्र हो जाएगी। सतोप्रधान बन सतोप्रधान दुनिया के मालिक बन जाएंगे। कितना बार तुम तमो प्रधान से फिर सतोप्रधान बने हो। यह चक्र फिरता रहता है, इसका कब अंत नहीं आता। बाप कितना अच्छी रीति बैठ समझाते हैं, कहते हैं मैं कल्प कल्प आता हूँ, तुम बच्चे मुझे छीछी दुनिया में निमंत्रण देते हो। क्या निमंत्रण देते हो शिव बाबा को इस दुनिया में? कहते हो हम जो पतित बन गए हैं आप आकर पावन बनाओ। कहते ना पतित पावन आओ। वाह, तुम्हारा निमंत्रण। कहते हो हमको शांति धाम सुख धाम में ले चलो, तो तुम्हारा ओबीडियंट सर्वेंट हूँ, तो ले जाएगा ना। वाह, ओबे करता है, हमारा हर कहना मानता है। ये भी ड्रामा का खेल।
ये जो बाबा हमें बताते हैं और उस अनुसार हम चलते हैं और बाबा हमारा सर्वेंट बनता है, ये भी खेल है। तुम समझते हो कल्प कल्प वही पढ़ते हैं, पाठ बजाते हैं, आत्मा ही पाठ बजाती है। यहाँ बैठे भी बाप आत्माओं को देखते हैं, सितारों को देखते हैं। कितनी छोटी आत्मा है जिसे सितारों की झिलमिल रहती है। कोई सितारा बहुत तीखा होता है, कोई हल्का, कोई चंद्रमा के नज़दीक होते हैं। तुम भी योग बल से अच्छी रीति पवित्र बनते हो तो चमकते हो। बाबा भी कहते हैं बच्चों में जो बहुत अच्छा नक्षत्र है, यानी जो आत्मा ज़्यादा ज्ञान और योग में अधिक शक्तिशाली है, तो बाबा कहते हैं जो ज़्यादा तीखे हैं उनको फूल दो। तो जो अच्छे नक्षत्र हैं बाबा कहते हैं उनको फूल दो। बच्चे भी एक दो को जानते तो हैं ना, बरोबर कोई बहुत तीखे होते हैं, कोई बहुत ढीले होते हैं। कंट्रास्ट रहता है, सब क्लासेस में रहता है। उन सितारों को देवता नहीं कह सकते। जो खुद ही कमज़ोर हैं वो दूसरों को कैसे देंगे, तो देवता कैसे बनेंगे? तुम भी हो मनुष्य, परंतु तुम्हारी आत्मा को बाप पवित्र बनाए विश्व का मालिक बनाते हैं। कितनी ताकत बाप वर्षे में देते हैं। ऑल माइटी बाप है ना। बाप कहते हैं मैं तुम बच्चों को इतनी माइट देता हूँ। गाते भी हैं ना, शिव बाबा आप तो हमको बैठकर पढ़ाई से मनुष्य से देवता बनाते हो। वाह, ऐसा तो कोई नहीं बनाते। पढ़ाई सोर्स ऑफ इनकम है ना। सारा आसमान धरती आदि सब हमारे हो जाते हैं, कोई छीन ना सके। उसको कहा जाता है अडोल राज्य। कोई भी खंडन कर ना सके, कोई जला ना सके। तो ऐसे बाप की श्रीमत पर चलना चाहिए ना। हर एक को अपना पुरुषार्थ करना है। बच्चे म्यूजियम आदि बनाते हैं, इन चित्रों आदि द्वारा हम जीन्स को समझावें।
बाप डायरेक्शन देते रहते हैं, जो चित्र चाहिए भल बनाओ। बुद्धि तो सबकी काम करती है, मनुष्यों के कल्याण लिए ही ये बनाए जाते हैं। तुम जानते हो सेंटर में कभी कोई आते हैं, अब ऐसी क्या युक्ति रचें जो आपे ही लोग आए मिठाई लेने। ऐसा तरीका क्या रचे, बुद्धि लगानी चाहिए जिससे आत्माओं को आकर्षण हो। किसकी अच्छी मिठाई होती है तो एडवर्टाइज हो जाती है। कहीं पर अच्छा ज्ञान सुनाया जाए, कोई चीज़ अच्छी पॉपुलर हो जाती है तो फिर उसकी एडवर्टाइज होती है। सब एक दो को कहेंगे फलानी दुकान पर जाओ, यह तो बड़ी अच्छे ते अच्छी नंबर 1 मिठाई है। जो बाबा हमें ज्ञान दे रहे हैं वो कहते ये है नंबर 1 मिठाई, ऐसी मिठाई कोई दे ना सके। एक देख कर जाते हैं तो दूसरों को भी सुनाते हैं। ख्याल तो चलता है सारा भारत कैसे गोल्डन एज में आ जाए, उसके लिए कितना समझाते हैं, परंतु समझते हैं, परंतु पत्थर बुद्धि है। मेहनत तो लगेगी ना, शिकार करना भी सीखना पड़ता है ना। पहले पहले छोटा शिकार सीखा जाता है, बड़े शिकार के लिए तो ताकत चाहिए ना। पहले प्रजा बनाओ, फिर धीरे धीरे वारिस क्वालिटी आत्माएं निकालो। कितने बड़े बड़े विद्वान पंडित हैं, वेद शास्त्र आदि पढ़े हुए हैं, अपने को कितनी बड़ी अथॉरिटी समझते हैं। बनारस में कितने उन्हों को बड़े बड़े टाइटल मिलते हैं। तब बाबा ने समझाया था, पहले पहले तो बनारस में सेवा का घेराव डालो, बड़ों का आवाज़ निकले तब कोई सुने। बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी है, वहाँ बड़े बड़े विद्वान पंडित आते हैं, तो वह कहते हैं कि जब उनका आवाज़ निकले तब कोई सुने, छोटे की बात तो कोई सुनते नहीं। शेरों को समझाना है जो अपने को शास्त्रों की अथॉरिटी समझते हैं, ऐसों को समझाना है। कितने बड़े बड़े टाइटल देते हैं। शिव बाबा के भी इतने टाइटल नहीं है। भक्ति मार्ग का राज्य है ना, फिर होता है ज्ञान मार्ग का राज्य।
ज्ञान मार्ग में भक्ति होती नहीं, ज्ञान मार्ग में भक्ति नहीं होती, भक्ति में फिर ज्ञान बिल्कुल होता नहीं। तो यह बाप समझाते हैं। बाप देखते भी ऐसे हैं, समझते हैं यह सितारे बैठे हैं। बाबा हम आत्माओं को कैसे देखते हैं, किस दृष्टिकोण से देखते हैं? आत्मिक स्वरूप में देखते हैं। ये सितारे बैठे हैं। देह का भान छोड़ देना है। जैसे ऊपर में सितारों की झिलमिल लगी हुई है आकाश में, वैसे यहाँ भी झिलमिल लगी हुई है। कोई कोई बहुत तीखी रोशनी वाले बन गए हैं। यह है धरती के सितारे, जिसको ही देवता कहा जाता है। यह कितना बड़ा बेहद का मांडवा है, बेहद का रंगमंच है। बाप समझाते हैं वह है हद की रात और दिन। यह है फिर आधा कल्प की रात, आधा कल्प का दिन, बेहद का। दिन में सुख ही सुख है, बेहद के दिन में सुख ही सुख है, दुनिया ही सुख धाम है। कहाँ भी धक्के खाने की दरकार नहीं। सतयुग में धक्के नहीं खाते, भक्ति नहीं करते। ज्ञान में है सुख, भक्ति में है दुख। सतयुग में दुख का नाम नहीं, वहां काल होता नहीं। तुम काल पर जीत पाते हो, मृत्यु का नाम नहीं होता। वह है अमर लोक। तुम जानते हो बाप हमको क्या सुना रहे हैं? अमर कथा सुना रहे हैं। किस लिए? अमर लोक के लिए। ये जो अमर कथा हम सुन रहे हैं, हम आत्माएं जो अजर अमर अविनाशी हैं, हमें हमारे पिता अमरनाथ शिव बाबा अमर कथा सुना रहे हैं। कहाँ? अमरपुरी में ले जाने के लिए। अब तुम मीठे मीठे बच्चों को ऊपर से लेकर सारा चक्र कहाँ है? बुद्धि में है। जानते हो हम आत्माओं का घर है ब्रह्मलोक। वहां से यहाँ आते हैं नंबरवार पाठ बजाने। ढेर आत्माएं हैं, एक एक का थोड़ी बैठ बताएंगे, नटशेल में बताते हैं। कितनी टाल टालियां हैं, निकलते निकलते झाड़ वृद्धि को पा लेता है। बहुत हैं जिनको अपने धर्म का भी पता नहीं है।
बाप आकर समझाते हैं तुम असल देवी देवता धर्म के हो, परंतु अब धर्म भ्रष्ट कर्म भ्रष्ट बन गए हो। अब तुम बच्चों की बुद्धि में है कि हम असल शांति धाम के रहने वाले हैं। फिर आते हैं पाठ बजाने। इन लक्ष्मी नारायण का राज्य था जब पहले पहले आए थे हम सृष्टि रंगमंच पर, तो लक्ष्मी नारायण का राज्य था, इनकी डिनाइस्टी थी, पूरी डिनाइस्टी थी। फिर अभी संगम युग पर खड़े हैं। बाप ने बताया है तुम सूर्यवंशी थे, फिर चंद्रवंशी बने, बाकी बीच में तो है बाय प्लॉट्स। यह खेल है बेहद का, ये सारा आत्माओं का खेल है, अनलिमिटेड खेल है। यह कितना छोटा झाड़ है, ब्राह्मणों का कुल है, फिर कितना बड़ा हो जाएगा, सबको देख मिल भी नहीं सकेंगे। अभी देखो कितना बड़ा झाड़ है, सबको मिल ही नहीं पाते हैं, जहां तहां घेराव डालते जाते हैं। बाप कहते हैं दिल्ली को, बनारस को घेराव डालो। फिर कहते हैं सारी दुनिया को तो, सारी दुनिया को तुम घेराव डालने वाले हो। तुम योग बल से सारी दुनिया पर एक राज्य की स्थापना करते हो। कितनी खुशी होती है, कोई कहाँ कोई कहाँ जाते रहते हैं। अभी तुम्हारी कोई बात नहीं सुनते। जब बड़े बड़े आएंगे, अखबारों में पड़ेगा, तब समझेंगे। अभी छोटा छोटा शिकार होता है, यानी छोटी, ज़्यादा बड़े माइक क्वालिटी नहीं। अभी तो सबका शिकार होता है। अभी तो बाबा के घर में सभी आते हैं, राजनीति वाले भी आते हैं और रणनीति वाले भी आते हैं, यानी सारी तीनों सेनाओं से बड़े बड़े ऑफिसर्स आते हैं, बिजनेसमैन आते हैं, मेडिकल से आते हैं, हर एक विंग में अलग अलग प्रोफेशनल्स आते हैं। तो अभी तो बहुत लोग आते हैं और बाबा का मैसेज अनेक आत्माओं तक पहुंचाने के निमित्त बनते हैं। तो बाबा कहते हैं अभी छोटा छोटा शिकार होता है, बड़े बड़े साहूकार लोग तो समझते हैं स्वर्ग हमारे लिए यहाँ ही है, गरीब ही आकर वर्षा लेते हैं। कहते हैं बाबा मेरे तो आप, दूसरा ना कोई। परंतु जब मोह ममत्व सारी दुनिया से भी टूटे ना, जब तक पुरानी दुनिया से मोह माया की रगें टूटी नहीं है तब तक बाबा से जुड़ नहीं सकती, तब तक कह नहीं सकते मेरे तो आप दूसरा ना कोई। अच्छा,
मीठे मीठे सर्व से एबल आज्ञाकारी बच्चों पर माता पिता बाप दादा का याद प्यार गुड मॉर्निंग।
रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को गुड मॉर्निंग, नमस्ते नमस्ते नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार है पहला, आत्मा को कंचन बनाने के लिए एक दो को सावधान करना है, मनमना भव का इशारा देना है, योग बल से पवित्र बन चमकदार सितारा बनना है। दूसरा, इस बेहद के बने बनाए नाटक को अच्छी रीति समझकर स्वदर्शन चक्रधारी बनना है। ज्ञान अंजन देकर मनुष्यों को अज्ञान के घोर अंधकार से निकालना है। कैसे निकालना है? ज्ञान अंजन देकर। आज का वरदान है बालक सोमालिकपन की स्मृति से, बालक सोमालिकपन की स्मृति से सर्व खजानों को अपना बनाने वाले स्वराज्य अधिकारी भव। कैसे बनेंगे स्वराज्य अधिकारी? जब याद रहेगा मैं बालक सो मालिक हूँ। अभी अभी बालक बन जाते हैं जब बाबा सुना रहे हैं, अभी अभी मालिक बन जाते हैं जब बाबा हमसे सुनना चाहते हैं। तो इसलिए बाबा ने कहा बालक सो मालिकपन की स्मृति से सर्व खजानों को अपना बनाने वाले स्वराज्य अधिकारी भव। इस समय आप बच्चे सिर्फ बालक नहीं हो, लेकिन बालक सो मालिक हो। एक स्वराज्य अधिकारी मालिक और दूसरा बाप के वर्षे के मालिक। जब स्वराज्य अधिकारी हो तो स्व की सर्व कर्मेंद्रियां ऑर्डर प्रमाण हो। जब स्वराज्य अधिकारी हैं तो सारी कर्मेंद्रियां ऑर्डर प्रमाण हो, लेकिन समय प्रति समय मालिकपन की स्मृति को भुलाकर क्या करते हैं? मालिकपन की स्मृति को भुलाकर वश में करने वाला यह मन है। क्या करता है मन? मालिकपन की स्मृति भुला देता है और अपने कंट्रोल में कर लेता है। इसलिए बाप का मंत्र है मन मना भव।
मनमना भव रहने से किसी भी व्यर्थ बात का प्रभाव नहीं पड़ेगा और सर्व खजाने अपने अनुभव करेंगे, है ना। अपने आप ही फील होगा कि सारे खजाने मेरे हैं। तो बाबा ने कहा मन मना भव रहने से किसी भी व्यर्थ बात का प्रभाव नहीं पड़ेगा एक तो, और दूसरा सर्व खजाने अपने अनुभव होंगे। स्लोगन है परमात्मा मोहब्बत के झूले में, कौन सा झूला है? बाबा की मोहब्बत का। परमात्मा मोहब्बत के झूले में उड़ती कला की मौज मनाना, यही सबसे श्रेष्ठ भाग्य है। कैसे मौज मनाएंगे? बाबा की मोहब्बत का झूला है और उड़ती कला की मौज मना रहे हैं, यही सबसे श्रेष्ठ भाग्य है। सुनते हैं आज का अव्यक्त इशारा। आपने कोई सेवा अभी अभी की और अभी अभी उसका फल ले लिया तो जमा कुछ नहीं हुआ। कहीं सेवा करी, सबने कहा आपने तो बहुत अच्छा किया और स्वीकार कर लिया हमने, तो बस खत्म। तो बाबा कहते हैं तो जमा कुछ नहीं हुआ, कमाया और खाया, उसमें फिर will power नहीं रहती, वह अंदर से कमज़ोर रहते हैं, शक्तिशाली नहीं, खाली खाली रह जाते हैं। जब यह बात खत्म हो जाएगी तब निराकारी, निरहंकारी और निर्विकारी स्थिति स्वतः बन जाएगी। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा? Will power generate करनी है, है ना। इसलिए जो भी कर्म करे निष्काम भाव से करें, ठीक है। अच्छा, ओम शांति।
बाबा तेरी मोहब्बत में एक नई जिंदगी मिल गई, दिल को इतना मिला है सुकून, राह में रोशनी हो गई।
बाबा तेरी मोहब्बत में एक नई जिंदगी मिल गई। दिल को इतना मिला है सुकून, राह में रोशनी हो गई। बाबा तेरी मोहब्बत में एक नई जिंदगी मिल गई।
नैनों में रूहानी नशा ऐसा छाने लगा,
नैनों में रूहानी नशा ऐसा छाने लगा।
स्नेह सागर में मन ये मेरा लहराने लगा। चाह में हो चाह में बाबा तुम ही हो तुम, हर अदा सादगी हो गई।
बाबा तेरी मोहब्बत में एक नई जिंदगी मिल गई। दिल को इतना मिला है सुकून, राह में रोशनी हो गई। बाबा तेरी मोहब्बत में एक नई जिंदगी मिल गई। प्यार तुमसे हमें हद से ज्यादा मिला,
प्यार तुमसे हमें हद से ज्यादा मिला।
जब से तुम हो मिले मिल गया आशियां। दिन तो दिन है हो, दिन तो दिन है सुनहरी किरण, रात भी चांदनी हो गई।
बाबा तेरी मोहब्बत में एक नई जिंदगी मिल गई। दिल को इतना मिला है सुकून, राह में रोशनी हो गई। बाबा तेरी मोहब्बत में एक नई जिंदगी मिल गई।
उठ गए हर कदम अब तो मंजिल की ओर, पा लिया ये जहां पाली बाबा की डोर।
उठ गए हर कदम अब तो मंजिल की ओर, मिल गई हर खुशी जिसका ना कोई छोर।
आसमां हो आसमां अब हमारा हुआ, सारी दुनिया मेरी हो गई। बाबा तेरी मोहब्बत में एक नई जिंदगी मिल गई।
दिल को इतना मिला है सुकून, राह में रोशनी हो गई। बाबा तेरी मोहब्बत में एक नई जिंदगी मिल गई।
एक नई जिंदगी मिल गई।
एक नई जिंदगी मिल गई।